नमस्कार आप सभी को। एपीएस की तरफ से हर साल जो आपकी एग्जामिनेशन होता है एडब्ल्यूएस का, जिससे कि आप रेगुलर बेसिस पर एपीएस में जो है आप एज एम्प्लॉय काम कर सकते हैं। पीआरटी, टीजीटी, आपकी जो टीचिंग पोस्ट है उनके लिए। यहाँ पर इस बार जो वैकेंसी टोटल हम बात करें तो आठ हज़ार सात सौ लगभग टीचर्स की पोस्ट यहाँ पर है और one thirty six R M school की तरफ से ये आपकी है। और ये आपका नोटिफिकेशन 2022 के टेस्ट के लिए आ चुका है। यहाँ पर आप आवेदन भर दे सकते हैं। ये आपके कल से शुरू हो चुके हैं सात जनवरी से और ये आपके अट्ठाईस जनवरी तक आवेदन किए जाएंगे। इस तरह के अपडेट्स आपको सबसे पहले चैनल पर मिल जाती है, इसके लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ में टेलीग्राम चैनल का लिंक भी दिया गया है, उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पर आपको टीचिंग रिलेटेड जितनी वैकेंसीज होती हैं सभी की जानकारी आपको शेयर कर दी जाती है, चाहे आपकी प्राइवेट जॉब्स हो, रेगुलर बेसिस की हो, चाहे आपकी कॉन्ट्रैक्ट बेसिस की हो, हर एक वैकेंसी की जानकारी। तो यहाँ पर आप पूरा नोटिफिकेशन है डाउनलोड कर लीजिएगा। सिलेक्शन प्रोसीजर यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं नीचे जो दिया गया है कि क्वालिफिकेशंस की। तो यहाँ पर अब पीजीटी, टीजीटी, पीआरटी के लिए तो यहाँ पर एजुकेशन मेंशन की गई है। एग्रीगेट आपके मिनिमम परसेंटेज कितनी होनी चाहिए वो भी यहाँ पर मेंशन किया गया है। पीआरटी में जो आपका ग्रेजुएशन होनी चाहिए, साथ में आपका टू ईयर डिप्लोमा जो डी डी एल एड है या और या फिर डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन और बी एड दोनों है तो आप एलिजिबल हैं। यहाँ पर ऑप्शन यहाँ पर दिया हुआ है, या तो डी एल एड हो साथ में बी एड हो। इसके अलावा टीजीटी के लिए ग्रेजुएशन आपके पास होनी चाहिए, साथ में बीएड हो और फिफ्टी परसेंट दोनों में ही होने चाहिए। और ये आपका पीजीटी में पोस्ट ग्रेजुएट आप होने चाहिए, पीजी आपने करा हो, साथ में बीएड और फिफ्टी परसेंट दोनों के अंदर मिनिमम यहाँ पर क्वालिफिकेशन मेंशन की हुई है। साथ में यहाँ पर एज के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। फ्रेश कैंडिडेट्स के लिए less than five years teaching experience जिनके पास है। इसके अलावा below forty years in case of Delhi school the candidate should be in the age of bracket as per the D S E A and R यहाँ पर जो मेंशन किया गया है नीचे जो इंस्ट्रक्शन में एक। इसके अलावा एक्सपीरियंस कैंडिडेट के लिए भी यहाँ पर मेंशन किया गया है। नेक्स्ट यहाँ पर हम देखें तो यहाँ पर फॉर्म भरने की एग्जाम जो एग्जाम की फ़ी है वहाँ यहाँ पर कितनी रहेगी, तो थ्री एटी फाइव यहाँ पर फ़ी यहाँ पर है। इसके अलावा ये जो आपका ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट आपका जो होगा वो आपका फेब में होगा, नाइनटीन टू ट्वेंटी। आपकी डेट भी यहाँ पर इसी में मेंशन कर दी गई है। साथ में आपका ऑनलाइन ही होगा, एमसीक्यू फॉर्मेट में होगा। और साथ में PGT TGT candidates who fail in part B but pass in part A may opt to take the score card for PR. अभी इसलिए मेंशन किया गया है क्योंकि आपकी बीएड सभी में है, तो ऐसा तो है नहीं आप एक का ही फॉर्म फिल करेंगे तो आप बाकी में अगर जैसे स्कोर कार्ड आपको जो पीआरटी का रहेगा वो मिल जाएगा, तो इसलिए ये आपका इंस्ट्रक्शन दिया गया है। Scores will be normalise to hundred. और इसके अलावा यहाँ पर निगेटिव मार्किंग की भी बात की गई, वन फोर्थ यहाँ पर है। और ये आप यहाँ से रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, लिंक आपको गिवन है। ये आपका कल से शुरू है, अट्ठाईस जनवरी दो हज़ार बाईस तक आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। मॉक टेस्ट का लिंक भी यहाँ पर गिवन है, एग्जाम सेंटर्स आप चूज़ कर सकते हैं। पूरा ये नोटिफिकेशन आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा, देख लीजिएगा, रजिस्ट्रेशन टाइमलाइंस जो भी दी हुई है।
इसके अलावा एग्जामिनेशन की डेट्स भी यहाँ पर पहले से ही मेंशन कर दी गई है। पब्लिकेशन ऑफ रिजल्ट आपका कब तक आ जाएगा, एडमिट कार्ड आपके कब आ जाएंगे, तो टेंथ ऑफ फेब को आपको जो है एडमिट कार्ड भी अवेलेबल हो जाएंगे। ये आपकी लिस्ट है आर्मी पब्लिक स्कूल्स की, 136 स्कूल्स जो है मेंशन किए गए हैं इसमें। लिस्ट ऑफ सब्जेक्ट भी यहाँ पर मेंशन है। तो आई होप आपको नई वैकेंसी की जानकारी मिल चुकी है। तो इस तरह की वैकेंसी के अपडेट के लिए जरूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। और कोई भी अपडेट लेनी हो तो आप ज़रूर टेलीग्राम पर जुड़ सकते हैं, लिंक आपको गिवन है। आज के इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू।